Hello friends, welcome to Khana Diaries. आज हम बना रहे हैं kacche aam की दो ऐसी रेसिपीज़ जो सबको बहुत पसंद आती हैं। पहली Keri Ki Khatti-Meethi Launji और दूसरा केरी और छोले का instant achar. दोनों ही रेसिपीज़ इंस्टेंट हैं। देखिए इन्हें कैसे बनाते हैं। सबसे पहले हम बनाएंगे खट्टी मीठी केरी की लौंजी। उसे बनाने के लिए मैंने एक पैन में पानी डालकर गर्म करने रख दिया है। पानी में अच्छे से उबाल आने तक हम केरी को धोकर साफ़ कर कर छील कर लंबी लंबी शेप में कट कर लेंगे और जब पानी बॉईल हो जाए तो हम इन केरी की फाँक को बॉईल पानी में डाल देंगे। इनको हमें एक से दो मिनट के लिए बॉईल करना है। बस इतने में ही ये बॉईल हो चुकी हैं। मैंने चाकू की नोक से इनको चेक कर लिया था। गैस बंद कर दिए और देखिए केरी के फाँके ट्रांसपेरेंट से दिख रही हैं। केरी को मैंने बॉईल करने का प्रोसेस इसलिए किया है कि एक तो इसमें ज़्यादा टाइम ना लगे और दूसरा केरी में जो एक्सेस में खट्टापन होता है वो निकल जाता है। ये पानी वेस्ट नहीं होगा क्योंकि इससे हम केरी का पना बना सकते हैं। अब हम चलते हैं लौंजी को छोंकने के प्रोसेस में। उसके लिए मैंने एक फ्राइंग पैन में दो चम्मच तेल गर्म करने रख दिया है। तेल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद उसमें मैंने आधी चम्मच Rai और एक चम्मच दरदरी कुटी हुई Saunf डाल दिए। ये अच्छे से तड़क जाए तब हम इसमें एक पिंच Hing डालेंगे और आधी चम्मच लाल मिर्च डालकर इसमें हम पानी डालकर छोंक तैयार कर लेंगे। छोंक अच्छे से तैयार हो गया है। अब इसमें मैंने आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए ऐड कर दिए। सब कुछ अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालकर मसाले को अच्छे से पका लेंगे। मैं इसमें ज़्यादा पानी नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा झोल वाली लौंजी नहीं चाहिए। अगर आप ज़्यादा झोल वाली लौंजी पसंद करते हैं तो आप इसमें ज़्यादा पानी ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसमें आधी से पौन चम्मच नमक और आधी चम्मच काला नमक डालकर मिक्स कर लूँगी। अच्छे से बॉईल हो जाने के बाद हम इसमें वो केरी के फाँके जो हमने बॉईल करके रखी थी उनको मिक्स कर देंगे। और हाँ, मैं इसमें Haldi powder ऐड करना भूल गई थी, तो अब इस समय मैं Haldi powder ऐड कर रही हूँ। 1/4 tsp Haldi powder इसमें ऐड करना है, उससे कलर बहुत अच्छा आता है। ये अच्छे से बॉईल हो जाए, मसाला केरी की फाँक में अच्छे से चढ़ जाए, उसके बाद ही हमें इसमें चीनी ऐड करनी है। केरियाँ हमारी बिल्कुल पकी हुई है, अब हमें पकाने की ज़रूरत नहीं है, बस अच्छे से मसाले में मिक्स हो जाए उसके बाद हमें इसमें आधा कप चीनी ऐड कर देनी है। टेस्ट के अकॉर्डिंग आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और चीनी की जगह अगर आप गुड़ डालना पसंद करते हैं तो आप इसमें गुड़ भी डाल सकते हैं। अब चीनी का पानी अच्छे से टूट जाए तब तक हमें इसे पकाते रहना है। ज़्यादा से ज़्यादा चार से पाँच मिनट तक इसे और पकाना है।
चीनी मसाला सब केरी में अच्छे से चढ़ जाए, तब तक हमें इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाते रहना है। अब गैस बंद कर देनी है। केरी की लौंजी एकदम बनकर तैयार है। अब हम इसे किसी भी चीनी के बर्तन में भरकर रख देंगे। केरी की लौंजी को चार से पाँच दिन तक हम बाहर रखकर यूज़ कर सकते हैं और आठ दिन तक अगर हमें इसे यूज़ करना है तो हमें इसे चार दिन बाद फ्रीज़ में रखना होगा। ये खाने में बहुत टेस्टी होती है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। अब हम बनाने जा रहे हैं केरी की दूसरी रेसिपी, Instant Keri Ka Achar। उसके लिए मैंने कढ़ाई में सरसों का तेल लगभग एक कप गर्म करने रख दिया है। तेल को अच्छे से गर्म करना है, फिर गर्म करके ठंडा करना है। तेल जब तक ठंडा हो रहा है तब तक हम मसाले ले लेते हैं। उसके लिए मैंने एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, डेढ़ चम्मच सादा नमक और डेढ़ चम्मच मैंने दरदरी कुटी हुई सौंफ ली है। छोटी आधी चम्मच से भी थोड़ी सी कम पिसी हुई हल्दी, एक चम्मच सरसों की दाल, एक चम्मच राई दाल और आधा चम्मच मेथी दाने का दरदरा पिसा हुआ पाउडर और एक छोटी सी पिंच हींग। ये हींग बहुत स्ट्रॉन्ग है इसलिए मैंने बहुत थोड़ी सी ली है। एक बड़ी चम्मच मैंने इसमें छोले लिए हैं और दो medium size की केरी जिनको मैंने धोकर पोंछकर अच्छे से काट लिया था। तेल ठंडा हो गया है, तेल में हम सारे मसाले मिक्स कर देंगे। केरी को मैंने काट कर दो घंटे पहले पंखे के नीचे सुखा लिया था। केरी में मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। वैसे ये इंस्टेंट अचार है और मैंने सिर्फ एक महीने के लिए ही बनाया है। जब केरी नई नई आती है तो सीज़न में ये एक या दो बार मैं अचार ज़रूर बनाती हूँ और साल भर तक रखने वाला अचार मैं बाद में बनाऊँगी। सारा मसाला तेल में मिक्स हो गया है। अब हम इसमें केरी के सभी टुकड़े जो छोटे-छोटे करके हमने रखे थे उनको मिक्स कर देंगे और इसी के साथ एक बड़ा चम्मच जो सफ़ेद छोला हमने लिया था वो भी इसमें डाल देंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तीन से चार दिन में ये छोले इसमें बहुत अच्छे से गल जाएंगे। नमक की वजह से जो मॉइस्चर आता है अचार में उसकी वजह से छोले बहुत जल्दी गल जाते हैं। चार दिन बाद ये अचार खाने लायक हो जाएगा। अब इस अचार को हम एक कांच के बर्तन में भरकर रख देंगे। अचार को हम जिस भी बर्तन में भर के रखें वो स्टेरिलाइज होना चाहिए ताकि उससे अचार ख़राब नहीं होता है। और इसका ढक्कन कम से कम दो से तीन दिन के लिए नहीं लगाना चाहिए। दो से तीन दिन के लिए हम इस पर कपड़ा बांध कर रखेंगे। दो से तीन दिन के बाद ही हम कपड़ा हटाकर इसका ढक्कन बंद करेंगे। ऐसा करने से अचार लंबे समय तक चलता है और तीन दिन के बाद ही अचार खाने के लिए एकदम तैयार हो जाता है।
देखिए Instant Keri Ka Achar और खट्टी मीठी लौंजी दोनों रेसिपीज़ एकदम रेडी हैं, वो भी इतना इंस्टेंट। केरी की लौंजी को तो आप अभी टेस्ट कर सकते हैं, लेकिन अचार के लिए आपको दो से तीन दिन का वेट करना पड़ेगा। अब केरी और छोले के अचार वाले बर्तन में हम कॉटन का कपड़ा बांध देंगे दो से तीन दिन के लिए। तीन दिन बाद अचार खाने के लिए एकदम तैयार है। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। Be safe and healthy.